हेलो इस्ट्रेंट इक बाफ फिर्ट से आप सभी गास पाउद है आपके इपनी यूट चैनल में अट सब्टेक्टों में इस्वर्ण आज हम बात करने वाले हैं कोशन पेपर आंसर की के बारे में साथ ही डिटेल एकस्प्लेशन इस वीडियो में आपको मिलने वाला है सभी कोशन का ये वीडियो आपकी पार्ट वाइस रहेगी मैं कुछ पार्ट में इस पूरे कोशन पेपर की डिटेल एकस्प्लेशन प्लस आंसर की आपको प्रुवाइ टाइम में यानि कि दिसंबर 2022 में या जून 2023 में पीडिवन का एक्जामनेशन देने वाल हैं तो उनके लिए काफी इंपोर्डेंट वीडियो है वीडियो को ध्यान सवर कंप्लीट जरूर देखना इसमें सफी डिटेल में एक्स्प्लेशन साधी करेक्त आंसर प्रॉइड करने वाला हूँ तो वीडियो को लाइक एक शेयर लिदे ना चैनल पर पहली बार हूं हमारी वीडियो पहली बार देख़र हो तो मेक श्रूर आप चैनल को जरूर से सबस्क्राइब करें साधी बेल आइकन डोएं सब्शसे प पेपर का फ्रेंट पेज भी आप साइड में देख पा रहे हैं क्योंकि नॉट प्रोपर क्लियर है इस पर यह से मैंने यह वाला आपकी सामने रखा है इंस्ट्रक्शन सिमलर हैं ओवरॉल चीज़ें सिमलर हैं बस यह टमेंट एक्साम डिफरेंट लिखा राइट 50 कोशन हर ए हिंदी या इंग्लिश उसमें एक्जामरेशन दे सकते हैं को इश्यू नहीं आतो रिस्पेट कि आपकी मीडियम इंग्लिश या हिंदी है तो इसमें को इश्यू नहीं आएगा ओकी अब बात कर लेते हैं आपकी टाइम डॉरेशन टू आवर स्पेपर एंड 50 मार्क्स कोश इसने की तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है सेकंड ऑप्षन ग्रो हरलेम प्रूट लेंड इन्होंने इसकी अद्यक्षिता की थी और इसका डेटेल एक्स्प्लेनेशन मैं आप सभी को रिक्मेंट करूंगा कि आप लोग पेज नंबर 13 पेज नंबर 13 पर जाएए और यहा पर इसकी बारे में क्लियर कट काइडलेंस दे रखी है आप देख पारेंगे वर्ल्ड कमीशन और इन्वार्मेंट और इनका एक मोटो था वो छो लाइन है ना इससे भी कई बार कोशन आते हैं तो यह तो आपको पता चल गया यह नौर्वे की प्राइम मिनिस्टर थे जो क इन्होंने अद्यक्षिता की थी आपकी वर्ल्ड कमीशन और इंवार्मेंट एंड डैप्लोप्मेंट की डबलू सी इडी इसके लाबा इनका जो मोटो था वो था मीटिंग देनेट्स और प्रिजेंट जेनरेशन विदाउट कंप्रमाइजिंग अबलिटी और फ्यूचर जनरेशन टुमीट देर आवनेट मतला हमें इस रिसोर्स का यूज करना है अपनी नीट्स को फुल्फिल करने के लिए लेकिन ऐसा नहीं करना कि जो आने वाली जनरेशन उनके लिए कुछ पचे ही ना उनको सेक्रिफाइस करना पड़े ओके तो इसका डेटेल एक्स्प्ले यूशर भी कहते हैं और जो करेक्ट आंसर है वो है आपका वैक्टेडिया एंड फंगाए और एक कैटेग्री में हम अर्थ फॉर्म को भी इसमें इंक्लूड करते हैं तो इस पेपर में कुछ चीज़े ऐसी देखने को मिली है कि दो-दो ऑप्शन दोनों ही करेक्ट हो रहे 28 ओके पीडियाप का 28 पेज नबर जिसमें डिकंपोजर सेब्ट्रॉप्स एंड रिड्यूशर के बारे में टेटेल में देरका और यहां पर बताए भी है कौन से होते हैं फंगाई और रिस्पांसवर डिकंपोजिंग ओके ओल्राइट यह गिवेन है आपको यहां से आप देख पाएंगे तो हमारे सेकिंड कोर्शन भी हो गया आप बात करते हैं थाइड कोर्शन की थाइड कोर्शन है विच्पन अब दो फॉलिमिंग इस नॉट फन और दी प्रियोर्डी एरिया फो अचीविंग सश्टनेवल डेपलपेंट गोल सो भी या इसका करेक्ट आंसर क्या है वो भी आप चाल लेजे हिंदी में गये तो निव्कित मैसी कौन ससदत विकास के लक्ष का प्राजमिक्ता वाला शेतर नहीं है और इससे पहले मैं आप सभी को इस बारे में बता दूँ जो यह टर्म्स हैं जैसे आपका प्रेडियूजर है ओटो ट्रॉप्स, कंस्य इसका अंसर और एक्स्प्लेनेशन आपको पेज नंबर पीडियाप का 16 और बुक का 15 पेज नंबर पर आपको देखने को मिल जाएगा यहां पर यह सभी ऑप्षिंस किवें हैं कि कौन-कौन से ऐसे प्रियोर्टी एरियास हैं फो अचीविंग सश्टनिवल डेपलोपेंट यहां पर आप देखेंगे आपका जो ऑप्षिंस है यहां पर प्रोटेक्शन ऑफ़्रस्ट और हैविटेट यह भी आपका एक ऑप्षिं है जो की जो की हमने इंकुलूड किया था सेंबर हाग्पेंटि狀 इसके लाबब रिडिथ पोड़्टी एनं तर्ड वर्ल डेप्ट यह भी इसके एक main goal था, यह भी यहाँ पर include किया गया है, यहाँ पर आप देख पारें second option, ओकिये, all right, इसके बाद में एक और है, आपका reduce base generation, यह भी इसमें include है, reduce base generation, जो हमारा last बचा वो है आपका zero pollution, यानि third option आपका correct है, हिंदी में गयता है, शूने production, और यहाँ पर आपक detail explanation given है आप लोग देख पाएंगे page number 15 है यहाँ पे priority areas for achieving sustainable development sustainable development से आपके questions आने ही आने यह topic इस chapter का काफी important topic है चरूर से कर लेना ओके all right बात करते हैं question number 4 की question number 4 भी आपका काफी important है और यहां से questions देखने को मिले है question number 4 है the main sulfur reservoir in the sulfur cycle is present in the option आपके वास में soul volcanoes eruption hydrogen sulfide water बड़ा sulfur बंडा sulfur चक्र के dash में नेहित है मृदा ज्वालव मोखी स्पोर्ट hydrogen sulfide and पानी इसका जो correct answer है वो है मृदा हिंदी और English में soil okay इसका जो correct explanation आपका given है बो है आपका pay number book का 36 pdf का 37 यहां पे आप देख पाएंगे sulfur cycle में यह सारी ही point आपके लिए given है आप लोग को यहां पे correct पे मिल जाएगा आपके 4 question की भी आप बात करते हैं डियर 5th question की और sulfur cycle, water cycle, hydrogen cycle, nitrogen cycle यह cycles आपकी काफ़ important है chapter की जरूर से करके जाना है इन चेप्टर में से cycle से question बने यह गाई ही okay all right question number 5 level 4 of the tropic level could be occupied by पोशी इस्तर के चौथे इस्तर पर पाया जाता है इनमें इसी कौन सा चौथे इस्तर पर पाया जाता है उसके बार में आपसे पूचा हुआ है so इसका जो explanation है और जो correct answer है वो मैं आपको बता जो पहले हम बात कर लिए correct answer की तो correct answer हमारा है जो की है Carnivores यानि की Tiger यानि की Hindi में बाग तो fourth option हमारा correct है अगर आपने fourth लगाया तो correct है इसका explanation की बात करूँ तो explanation के लिए आपको जाना पड़ेगा page number 28 और PDF का 29 यहां पर आपको यह tropical level देखने को मिल जाएंगी यहां पर clearly mention है tropical level आप लोग यहां पर देख पा रहे हैं यह आपकी fourth tropical level है जिसमें Carnivores की बारे में detail है इसके लावर यहां पर given भी है fourth tropical level में आपके यहां पर given है known as अब इनमें कौन सा land component है जी मंडल में मुख्य भूमी भाग को डैश की नाम से जाना जाता है तो options आपके पास में given है और यह बहुत ही easy सा है थल मंडल है यानि की थल मंडल हिंदी में English में गए तो लीथो इसपेर इसका correct explanation आपको कहां देखने को मिलता है वो मैं आपको बता देता हूं page number 24 और अगर हम बुक की बात सुरी पीडियेप की बात करें तो page number 25 यहां पे आपके given है लीथो इसपेर लैंड को represent करता है हाइडर इसपे वाटर को एट्मोसपेर एयर को ओकी ओल्राइड यह आपका correct option है इसके बाद में dear question number 7 question number 7 की हम बात करते है इसमें आइडेंटिफाइड फॉल्विंग टाइपस फूद चेन गौर्ज नेवोटेट सेबोटर्विक पैक्टेरिया लिखित में से खाजी संख्ला को खाजी संख्ला प्रिकार को पैचानिये वक्रीश शूत क्रमी म्रत पोशी जिवाड़ में से कौन सा option आपका correct है वो आपको आपको देख पा रहे हैं और इसका जो आंसर है वो है पैरिस्टेटिक food chain explanation भी आप सभी को दिखा देता हूं ताकि आपको और अच्छे से clear out हो जाए तो यहां पर आप लोग देख पाएंगे मैं आपको दिखा भी देता हूं आपका जो page नंबर है वो है आपका 30 page नंबर 25, 26, 27 यह आपका page नंबर 30 और यहां पर आपके पैरिस्टेटिक food chain के बारे में दे रखा है चैब्रा नेमुठेट एंड सेपोटेक बैक्टेरिया यहां पर आपका क्या गिविन था यहां पर आपका गॉड के विन था जो की ग्रास पगेराव को कंस्यूम करती है यह भी questions बनते हैं आप जरूर से यह food chain को करके जाना इसके बाद में question number 8 है आपका question number 8 है the discipline of public health was established in Europe after dash year कौन सी year में यूरोप में चन स्वास के अनिशाषन की प्रस्तापना किसके अपरांत हुई okay so इसका जो correct explanation है और जो correct answer है वो भी आप देख लीजिए because काफी important है और यह हुआ क्या आपको बदा है कि यह industrial revolution काफी बार देखने को मिले है जैसे भारत में भी कई बार changes हुए है ऐसे यूरोप में एक चेंज हमें देखने को मिला वह आपका block 4 में आपका option है मैं आपको दिखा देता हूं हमें जाना है इसका page number कि 257 पर राइट कि 257 पर के ओल्राइट अगर यह ब्लॉग बाइस नहीं होता मतलब combine book होती तो काफी easy हो जाता क्योंकि इतना detail में नहीं जाना पड़ता ढूनना नहीं पड़ता लेकिन प्रॉब्लम यह यह ब्लॉग बाइस के पर नहीं ब्लॉग बाइस के बेनेस्वारी तो यहां पर आपको इसका भी correct answer देखने को मिल जाता है हमारा page number 250 पर इसके बारे में detail में बात की गई है कि यह यह यूरोप में क्या हुआ था industrial revolution आयता है 1842 में जिसके बाद से यह सारी छीर्या में देखने को मिल जाता है आप इससे भी पड़ लेना इसके बाद में हमारा 9th question 9th question है the occurrence of dash may take place when sea water in the tropical world get heated about 27 degree and low pressure measures develop above the water level so the correct answer हिंदी में बात करें जब ओश्री कटी बन दिये पट्टी में समुदरी जल 27 degree अधिक पर गर्म हो जाता है जिससे जल इस्तरों के ऊपर कम दवाव शित्र बन जाते हैं तो dash का निर्वाड़ होता है so correct answer आपका tsunami नहीं है जो यहाँ पर लगाया हुआ है वो बिलकोल भी नहीं correct answer है आपका चक्रवाद option 2 cyclone जो कि आपका correct answer है और इसका जो explanation है वो भी मैं आपको दे देता हूँ वो है आपका पे number 257 पर और 258 पर क्योंकि cyclone की बारे में यहाँ पर complete way में बात की गई है आप यहाँ पर देख पा रहे है explanation आपका given तो चलिए अब बढ़ते हैं last question की और इस वीडियो के question number 10 जो की हमें given है flood in which two countries result in two-thirds of total death caused by floods किन दो देशों में बार्ड से मृत्यू संसार के कुल बार्ड से मृत्यू के दो तिहाई हिस्सों के कारण होती है अब इसका जो correct answer है और यो flood है जो हमारा generally हमें बार्ड की हाला देखने को मिलते हैं वो आपके समुद्री इलाके में देखने को मिलते हैं जैसे हम बांगलदेश की बात करें इंडिया की बात करें यहाँ पे जायतार देखने को मिल जाता है और two-third populations आपकी कारण से death हो जाती है two-third population की यानिकी दो जनसार की और इसका जो correct explanation आपका given है वो आपको यहाँ पे देख पाएंगे आपका है page number 257 यहाँ पे आपका clearly given है इस बारे में flood की बारे में जानकारी और correct explanation भी है पांगलदेश ए इंडिया together account for over two-third of global death count each year भी काफी दुगत है और यह हमें यहाँ पे देखे को मिल जाता ह है कि सो फ्लर्ट साइकलोन कि सुनामी या के काफी important हैं बाकि जोन से भी questions आते हैं अर्थ को एक जोन के बारे में भी questions कई बार पूछे गए हैं